आज मैं जा रही हूँ रसगुल्ला बनाने। रसगुल्ला बनाने के लिए मैं ये करीब ढाई किलो दूध ले ली हूँ। दूध को मैंने गरम कर लिया। ये मेरा दूध जो है कि गैस मैंने बंद कर दिया, हल्का सा नॉर्मल हो गया है। अब मैं डालूँगी ये विनेगर, एप्पल का विनेगर है। इसको मैं धीरे धीरे ऐसे मिलाती रहूँगी इसमें, ऐसे करके। दूध है, हल्का नॉर्मल हो जाएगा, तब फाड़ना है इसको। पनीर मैं फाड़ रही हूँ, देखिए इस तरीके से पनीर फाड़ना है। ये भी पनीर फट जाएगा। अपने हिसाब से आप इस तरह से गर्म कर लीजिए, थोड़ा सा नॉर्मल होने दीजिए, फिर इसको फाड़िए। तो ये देखिए मेरा दूध ये फट रहा है, फट गया है। देखिए अलग से इसमें पानी और छेना अलग हो रहा है। देखिए मेरा दूध फट गया है, बिल्कुल फट गया है वो। देखिए एकदम पानी और दूध अलग हो गया है। मैं इसको कर तो ये देखिए मेरा दूध फट गया, बिल्कुल ये छेना अलग हो गया, पानी अलग हो गया। देखिए एकदम बिल्कुल अलग हो गया। अब मैं इसको छान लेती हूँ ऐसे कपड़े में, और मैंने इस पे एक बर्तन रखा है, नीचे बड़ी सी भगोना है और ऊपर से मैंने नेट रखा है इसको छानने वाला। ये मैं इसमें डाल दी हूँ। देखिए ये मेरा पनीर छना गया, इसका पानी अलग हो गया और मैं इसको रख रही हूँ दूसरे बर्तन में। मैं यहाँ रख रही हूँ, जैसे इसमें टच हो जा रहा है पानी, मैंने यहाँ रख दिया। तो देखिए ये मेरा भगोनी में पानी है, ये पानी को फेंकना नहीं है। मन करे तो फेंक दीजिए, मन करे तो आटा गूँथ लीजिए इसी से, मन करे तो इसी से जो है मतलब फिर बाद में दूध फाड़ने का काम आ जाता है। और इसको मैं ऐसे अब धुलूँगी, साफ पानी से इसको धुलना है, इसका जो खट्टापन है वो निकल जाए। खट्टापन निकालना बिल्कुल ज़रूरी है। ऐसे इसको चला चला करके, अभी गर्म है, नहीं तो मैं हाथ से हाथ से ही धुल इसको धुलती हूँ अच्छे से, अच्छा धुल आता है।
तो ये मैं इसको बहुत अच्छे से धुलना है। इसको देखिए, मैंने चम्मच से धुला, अब मैं इसको थोड़ा हाथ से धुल रही हूँ, इसकी खट्टापन निकल जाएगा। देखिए, ये मैं इसको दोबारा इसको उठा लेती हूँ, पानी से निकाल लेती हूँ। देखिए, मैंने पहले से जाली वाला बर्तन रखी हूँ, उसमें मैंने रोक करके छोटा सा कॉटन का कपड़ा लगा ली हूँ। अब मैं इसको ऐसे करूँगी जिससे इसमें पानी पूरा निचोड़ जाए। देखिए, धुले हैं, इसमें पानी निकल और पड़ गया है तो निकल रहा है। देखिए, ऐसे करके इसको नहीं है, बहुत सॉफ्ट मुलायम है, बहुत अच्छा है ये। घर का ये पनीर है, घर पे फाड़िए, देखिए कितना अच्छा है। इसको मसलना है, जैसे आटा आप मसलते हैं उस तरीके से मसलना है, बहुत अच्छा बनता है। देखिए, पहले मैं इसको एक साथ मिक्स कर ले रही हूँ, तो मैं इसको मसल रही हूँ। देखिए देखिए जब तक मैं इसको मसलूंगी छेने को, तब तक मैं गैस उधर जला दे रही हूँ। और पानी जो है कि मैंने इसमें करीब डेढ़ लीटर तक मैंने डाल दिया है। और मैं डालूंगी इसमें बड़ी साइज कटोरी से चीनी, एक कटोरी मेरा चीनी है ये, मैंने इसमें चीनी डाल दिया। अब ये मेरा पकेगा, इसको चीनी के साथ पकने दे रहे हैं। जब ये खोलेगा तब मैं दूसरा काम कर रही हूँ। इधर आए, ये देखिए, इधर मैं इसको अब ऐसे मैं कर रही हूँ मिक्स। इसको एकदम बिल्कुल हथेलियों से ऐसे ऐसे मसलना है। ये मैंने देखिए पनीर को बहुत अच्छे से मसल लिया है, कम से कम इसको सात से आठ मिनट मसल लिए हैं। ये मैं एक चम्मच करीब कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। देखिए मेरा पनीर थोड़ा ज़्यादा है तो मैंने बड़े चम्मच से एक चम्मच डाला है। अब मैं इसको करूँगी इसके साथ फिर मिक्स। इसको ऐसे मिक्स कर लेना है। मिक्स करके फिर इसको मसलना है करीब पाँच छः मिनट तक। इससे जो है कि थोड़ी सी इसमें लहसुन आ जाता है और इसको पानी में डालने में फटता नहीं है। मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिया और इसको ऐसे फिर मसलना है। कम से कम पाँच छः मिनट तक ऐसे मसल लेते हैं, अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। कॉर्नफ्लोर या है तो डालिए या मैदा है तो डाल दीजिए, इसको मसल लीजिए और इस पानी में डालने से फटता नहीं है, इसको डालने से बहुत अच्छे से ये बनता है। ये देखिए, ये मेरा बन के तैयार हो गया, मैंने पूरा बना लिया। और इसको जो है अच्छे से मसल के बिल्कुल हल्के हाथ से ऐसे इसको लड्डू की तरह गोल गोल हल्के हाथ से बनाना है। बिल्कुल देखिए कितना सुंदर और मेरे हाथ में कितना चिकनापन आ गया है इससे वजह से। और ये देखिए, ये मैं ये ले लिए, देखिए मैंने ले लिया ये।
पनीर को ले लिए और पनीर को मैं ऐसे गोल से मसल रही हूँ इस तरीके से। ये कितना सुंदर बना है, कितना बढ़िया, कहीं से भी इसमें हल्का सा भी फटने का नाम नहीं है। देखिए कितना बढ़िया है ये, कितना कितना सुंदर है। अभी इसको हम डालेंगे गर्म पानी में, मैंने जिसमें तो ये देखिए हमने यहाँ चीनी और पानी को खौला दिया था। ये मेरा पानी खौल गया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें पनीर का जो बना के रखा है। इसको कम से कम 10 मिनट तक इसमें बॉयल करना है। इस तरीके से तुरंत डालते हुए खौलते पानी में तुरंत ऊपर आ जाता है। खौलते पानी में ही डालिएगा चीनी के साथ, चीनी और पानी के साथ खौला लीजिए। देखिए ठंडा पानी रहेगा तो ये अंदर ही बैठा रह जाएगा, जल्दी अच्छा बनता नहीं है। ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया, कितना अच्छा एकदम तुरंत ऊपर आ गया है। अब इसको हम 10 मिनट तक ऐसे ही खौलने देंगे, ढक करके, ढककर लगा देंगे। 10 मिनट तक खौलेगा, फिर ये और अच्छे से फूल जाएगा और बड़े साइज हो जाएँगे। तब मैं दिखा रही हूँ। ये मैं इसमें डाल दी थी पानी में, देखिए खोलने के लिए। ये मेरा करीब 10 मिनट हो गया और ये देखिए सारे बॉल कितने अच्छे से बन गए रसगुल्ले। बहुत अच्छा है, बहुत मतलब देखने में सुंदर लग रहा है और ये सॉफ्ट भी लग रहा है। देखिए पूरा रसगुल्ला फूल करके ऊपर आ गया है मेरे पानी में से। अब इसको करीब करीब हम धीमे आंच पे पाँच दस मिनट और छोड़ेंगे ताकि और अच्छा बन जाए थोड़ा सा। देखिए इसको चला देना है, दस मिनट के बाद चला देना है। फिर इसको ऐसे हिला करके पाँच मिनट के लिए और इसको स्लो आंच पे रख दीजिए। बहुत अच्छा है। देखिए मैं ढक दे रही हूँ इसको। तो ये मेरा रसगुल्ला बन के तैयार हो गया। देखिए कितना शानदार बना है और कितने छोटे साइज थे, बड़े-बड़े साइज हो गए हैं और बहुत अच्छा बना है। पूरे रसगुल्ला ऊपर आ गए हैं। और इसमें चीनी, पानी, मैंने एक कटोरा करीब बड़ी साइज कटोरे से चीनी ली थी और पानी लिए थे करीब डेढ़ लीटर। और मैं देखिए अब मैं इसमें निकाल रही हूँ। बहुत अच्छा, कम से कम इस पे 20 मिनट मतलब इसको खौलाना है, पकाना है इसमें गैस पे चढ़ के रखा करके। बन के तैयार है। अब मैं इसको दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा बना है। ये देखिए कितना मुलायम, कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए ऐसे बनाइए और खाइए और कमेंट करके बताइए आप लोग। बहुत अच्छा बना है। देखिए देखिए बहुत अच्छा है। मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग बनाइए और कमेंट करके बताइए।